हमारी दुनिया बहुत अजीब है यहां कहां कहां पर क्या क्या छिपा हुआ है कह नहीं सकते ऐसी ऐसी जगहे हैं जो जमिन से समाईने लगता है जब तक उस जगह को उपर आस्मान से देखाना जाए कुछ साल पहले सुदान के एक रहिस्तानी लाका में एक अभिस्वस्ण्य इमेज गुगल मेप पर देखा गया गुगल मेप पे सुदान की उस जगह के बीच में एक 20 साल का इंसानी सरीर का हिस्सा जैसा आक्रिटी देखा गया क्या है ये जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ नमस्कार डोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट और डोस्ट भरगब और आप देख रहे हैं Mr. भरगब 123 चैनल का अंडेका सच वीडियो सिरीज इस अक्रिटिका अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग अंडजा लगया कि क्या हो सकता है आखिरकार इस अक्रिटिका नाम रखा गया Landlock Lips क्यूंकि ये दिखने में एक विसाल होट जैसा लगता है क्या नहीं लग रहा है ये इनसानी होट जैसा ये होट सुदान के दारफूर के घर्ब में स्थित एक पहारी सनरसना है जो एक किलिमीटर लंबा है लेकिन ये कोई असली होट नहीं है और कोई नहीं जानता है कि ये बने कैसे वहाँ पर रेट का अलग-अलग रंग हो सकता है इसके पीछे का राज जहां अक्रिटी के अंदर का रेट कुछ लाल रंग का है और चारो तरफ का पिला रंग का साथ ही अक्रिटी पर पेडों की एक पंक्ती भी है जो इस रूप को और ज़्यदा इस्पस्त करता है और जो लाल रेट है वो भी उबढ़ा हुआ और बीच में दबा हुआ है और बीच में भी कुछ और पेडों की पंक्तियां है बहुत लोगों को सकता की यह अक्रिटी मानब निर्मित होगा लेकिन इस अभिश्वस्निय घतना को पूरी तरह से प्राकिटिक कहा जा रहा है इन्हें जियोगलिप्स कहा जाता है यह कुछ दिजाइन्स होते हैं जो जमिन पर चट्टानों, पत्थर के तुकडों, पेर, इत्यादी द्वारा खुदबखुद बनते हैं जैसे भी बना है, यह होट बने हैं, बड़े ही सुन्दर और ठेंक्स टू गूगल सेटलाइट इमेजरी, गूगल मैप्स, एन सोसियल मेडिया अब यह रगिस्तानी इलाका रगिस्तानी नहीं रहा यह इमेज सोसियल मेडिया में इतना वाइरल हुआ, कि लोगों की रूची इस जगह पर बढ़ गई और अब यह जगह हरी भरी हो गई है अगर आप इस जगह को गूगल मैप में देखना चाहते हैं तो इस जगह का कोडिनेट्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन में दिया है तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं पर समाप करता हूँ अच्छा लगा तो लाइक और सेयर करे नए दर्सकों के लिए मेरा गुजारिस है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि आने वाले नए वीडियो आप देख सके और आपने अगर हमारे दुसरे वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखे तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नमस्कार